जै गुरुजी, आज हम बात करेंगे डिप्रेशन के बारे में डिप्रेशन के बारे में जानना is very much important निमरलजी के माध्यम से हम जानेंगे कि कौन से ऐसे अंग है जो प्रेडिक्ट कर सकते हैं किसी डेट अफ बर्थ में कि डिप्रेशन की चांसिस है या नहीं है वैसे तो individual analysis करने के बाद ही हम more accurately बता सकते हैं even ये तक बताया जा सकता है कि डिप्रेशन में जाने के chances कौन से साल में प्रबल हो सकते हैं वो हम वीडियो में cover नहीं कर सकते because it is individual but I'll try to give a overall information जो आपको अपने date of birth को analyze करके आप पता कर सकते हैं कि क्या आपके date of birth में depression की chances है especially I would say this video is very much important for parents क्यों इसके बारे में हम detail में जानेंगे इसके पहले कि हम आगे बड़े अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करिये bell icon को hit करिये and all notification select करिये ताकि ऐसे informative videos की जानकारी लगातार आप तक पहुँच पाए and I would like to request इसे आप जादा से जादा young crowd, youth crowd के साथ share जरूर करियेगा parents के साथ share जरूर करियेगा क्यों? क्योंकि आप इस video में जानेंगे कि क्यों मैं इस बात पे stress दे रही हूँ? आगे आने वाले दिनों में depression will become a common disease every other person you will hear that he or she is going into depressions आप जल्दी से अपने date of birth एक paper और pen लेके लिख लीजिएगा and then as I have always explained आपको अपने date को sum up करके एक single digit में लेके आना है and that is your driver or mulang और date, month और year को sum up करके आप एक single digit में लेके आए that is your conductor और भाग्यांग अब आप देखिए अपने पूरे date of birth में that is date, month and year, driver and conductor इन सारे अंकों को लेके आप चेक करिए कहीं two number आ रहा है या आपके date of birth में multiple twos आ रहा है usually हमारे century के जो लोग है we were very lucky because we had the blessing of two numbers that is number one and number nine by default but अभी जो 21st century के बच्चे है उन में number nine miss हो चुका है and there are big chances that they will have multiple twos in their birth chart अब two number जो होता है वो चंद्रमा को दर्शाता है अब चंद्रमा मन के कारक है मन के कारक चंद्रमा का nature आप देखिए पंदरा दिन बढ़ते हैं and पंदरा दिन घटते हैं so similarly यह सारे जो बच्चे अभी के century के हैं जिन पर multiple twos है उनके date of birth में they will be moody कभी तो बहुत खुश कभी तो मैं यह कर लूँगा वो कर लूँगा ऐसे कर सकते हैं वैसे कर सकते हैं and then the next when the moon is descending order then they are like नहीं मेरे से नहीं होगा मैं यह करी नहीं सकता यह अक्सर सारे बच्चों में आपको देखने को मिलेगा अब multiple twos होने के कारण क्या होता है चंद्रमा की energy multiply हो गया that means यह मन से बहुत एक तरह से आप कह सकते हैं कि they are high in intuitions but मन से they are not that strong कमजोर भी कहा जा सकता है easily they will get hurt कुछ भी बात easy छोटी सी बात हो गई मन को लगा लिया आपने देखा होगा कि हमारे century के जो बच्चे हैं हमारे माबाप अगर जब डाटते थे तो maximum what we used to do is कि रो के बैट जाते थे और nothing else हिम्मत ही नहीं पड़ती थी कि हां कुछ बोले या खाना पीना छोड़ दे अभी के बच्चों का आप देखिएगा थोड़ा सा आपने डाटा नहीं कि बच्चा खाना पीना छोड़ देता है या आप देख सकते हैं कि अभी young generation कितने सारे suicide attempts के cases सामने आते हैं इन सब के reason जो है यह multiple two है जो की बहुत दुकत है so that means parents have to be very careful so please आप अपने बच्चे के birth chart को analyze जरूर करियेगा देखियेगा कि multiple two number तो नहीं बैटे हैं और उनके साथ साथ हमें बहुत सारा date of birth में configuration देखना होता है but this is one of the major hint अगर multiple two है बच्चे के chart में then the parents have to be careful because there are high chances of the child or the youth going in depression अब multiple two की तो बात हमने किया multiple two के साथ साथ आप चेक करिये कि आपके driver और conductor कहीं anti तो नहीं है for example driver 4 and conductor 2 और driver 2 conductor 4 और driver 1 conductor 8 और driver 8 conductor 1 और driver 2 and conductor 8 अब इसे ऐसे समझिए driver 2 मतलब चंद्रमा चंद्रमा पानी राइट क्योंकि चंद्रमा के वज़े से ही पानी में लहरे आते हैं high tide होता है so he is very closely connected to water अब आट जो है वो लोहा शनीदेव को दर्शाता है तो अब आप समझिएगा इसे जैसे की पानी और लोहा contact में आ गया तो फिर क्या होगा obviously rust जंग लग जाएगा right so similar way ये इनसान के life में भी havoc create कर सकते हैं because of this driver and conductor and इसके साथ साथ अगर multiple 2 है तो depression में जाने की chances प्रबल प्रबल और प्रबल है इसलिए I would advise कि आप किसी अच्छे numerologist को contact जरूर करियेगा and see to that you follow all the remedies some of the remedies I will let you know आपको क्या करना चाहिए अगर आपके driver और conductor anti है या multiple 2 आपके chart में है तो depression से बचने के लिए आपको जादा से जादा पानी पीना चाहिए अब पानी भी आपको मैं कहूंगी कि silver glass में पानी पीजिए क्योंकि silver is against Chandrama तो यही कहीं न कहीं आपके मन को balance करने में help करेगा और आपको क्या करना चाहिए minimum 10 to 15 minutes do moonlight walk now what is this moonlight walk that means Chandrama के रोशनी में आपको नंगे पैर चलना चाहिए कम से कम 10 to 15 minutes अब यह Chandrama के रोशनी में भी क्या रोश हम चले नहीं it should be शुकलपक्ष के Chandrama अब शुकलपक्ष के Chandrama क्या है जैसे ही अमवाशिया finish होता है then Chandrama जो है बनने लग जाते है so that is called as ascending शुकलपक्ष उस time पे आपको moonwalk करना चाहिए minimum 10 to 15 minutes और इसके साथ साथ आप क्या कर सकते है आप एक silver का कड़ा पहन सकते है usually आपने देखा होगा छोटे बच्चों को भी silver का usually लोग पहनाते है which is very good so आप silver का भी कड़ा दारन करिए उमीद करती हूँ ये सारे remedies आप करके कही न कहीं आप अपने आपको स्ट्रॉंग बना सकते हैं और डिप्रेशन से बच सकते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कि क्या आपके डेट ऑफ बर्थ में मल्टिपल टूस है और क्या आपने ड्राइवर कंड़क्टर कैल्कुलेट करना सीख लिया I will wait for your comments good luck and good bye thank you